स्टीयरिंग व्हील आपको दिखाते हैं जी, ये पावर्ड है स्पीड सेंसर किट के साथ, ये आपके सामने बिल्कुल स्मूथ से बनाया है। ये गाड़ी कैसे आई थी ये सारी स्टोरी आप लोगों को सुनाएंगे। पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि ये गाड़ी कहीं और बनी हुई थी। तो अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। एक और वीडियो में खुश आमदीद। और आज जनाब हम कंप्लीट आपको दिखाएंगे khyber, और इसमें हमने कौन सा इंजन इंस्टॉल किया है, इंटीरियर कैसे बनाया है, ये गाड़ी कैसे आई थी, ये सारी स्टोरी आप लोगों को सुनाएंगे। पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि ये गाड़ी कहीं और बनी हुई थी किसी और वर्कशॉप में। इसमें जो इंजन इंस्टॉल्ड था वो के टेन था, लेकिन के टेन का भी बहुत पुराना वर्जन था, ठीक है। तो ये गाड़ी मेरे पास आई, इसमें बहुत सारे इश्यूज़ थे। जिस तरह से मैं आप लोगों को आप लोगों से ज़िक्र करता रहता हूँ कि जो एक गाड़ी बाहर होती है उसकी जो इंजन स्वैपिंग होती है उसमें जो जो मसले थे, ये गाड़ी वैसे ही गियर में झटका, वाइब्रेशन थी गाड़ी में, टैंकी की तरफ से गाड़ी में मिसिंग थी, इलेक्ट्रिकल जो बहुत सारे सेंसर्स वगैरह थे वो ऑन नहीं थे, ठीक है। तो ये सारे मसले मसाइल थे गाड़ी में। मेरे पास गाड़ी आई, गाड़ी में हमने इंजन स्वैप किया। इंजन इसमें हमने इंस्टॉल किया है तेरह सौ सी सी जो पासो का इंजन है और फोर सिलेंडर इंजन है, ये बहुत पावरफुल। इसके अलावा इंटीरियर का काम हमने सारा इसका किया है, ठीक है। इसके अलावा रिम टायर्स हमने इसमें डीप डिश जो सेवन जे जे में आते हैं वो इंस्टॉल किए हैं, जो लेटेस्ट डिज़ाइन आता है मार्केट में इस वक्त। और इसके अलावा छोटा मोटा कुछ डेंट पेंट का काम, ठीक है। तो ये गाड़ी है जनाब आपके सामने, और ये khyber है एटी नाइन मॉडल जो स्विफ्ट इसमें आई थी, ये वो इसका वर्जन है। इसमें हमने जनाब सस्पेंशन का काम किया है, इसमें रिम टायर्स इंस्टॉल किए हैं, इसमें हमने रूफ टॉप जो है वो इसको पर्ल ब्लैक में पेंट किया है। इसके अलावा हमने कोई गाड़ी में डेंट पेंट का काम नहीं किया, ठीक है। इंजन इसमें हमने इंस्टॉल किया है तेरह सौ सी सी। आपको मैंने सबसे पहले जनाब इसका मैं इंटीरियर दिखाता हूँ और उसके बाद आपको मैं इंजन पे दिखाऊंगा गाड़ी का। ये जनाब इसका इंटीरियर है, इसमें हमने रिट्रैक्टेबल मिरर्स, साइड जो पावर मिरर्स होते हैं, पावर विंडोज़ इंस्टॉल किए हैं। इसमें हमने सर्फ के ये आप पूरे कंप्लीट पैनल देख रहे होंगे। हमने इसके जो डोर कार्ड्स हैं ये कंप्लीट हमने पोशिंग के साथ मैचिंग में बनाए हैं, विद जो हमने इसकी ये इस पर भी हमने पोशिंग की है, बिल्कुल फ़ाइन कंडीशन में आप देख रहे होंगे। कोई किसी किस्म का कोई पेच शेच का इस्तेमाल नहीं हुआ, प्रॉपरली इसको हमने जो है इसके वार्शल्स पे और उस पर लगाया हुआ है, कोई जुगाड़ सिस्टम नहीं किया हुआ इसमें हमने, ठीक है। इसके अलावा आपको मैं सीट्स दिखाता हूँ। ये जनाब इसकी हमने सीट्स बनाई हैं लेदर में, सेम कलर में, ठीक है। और ये कंप्लीट इसकी पोशिंग आप देख रहे होंगे। डैशबोर्ड को हमने नहीं छेड़ा, dashboard dashboard as it is है, ठीक है। इसमें हमने पावर स्टीयरिंग इंस्टॉल किया है स्पीड सेंसर किट के साथ, डीप डिश स्टीयरिंग व्हील, ठीक है। इसके अलावा हमने इसमें ज़िगज़ैग गियर लीवर इंस्टॉल किया है, मीटर इंस्टॉल है ऑटोमेटिक का। इसके अलावा अभी आप इसकी बैक साइड से ये देखें कंप्लीट जो इसकी पोशिंग है इसकी रूफ टॉप की, तो वो भी आपको साथ साथ मैं दिखाता हूँ। ये देखें जनाब, ठीक है, कंप्लीट इसको हम फिनिशिंग में लेकर आए हैं। पिलर्स को भी एक ही कलर में ये सारा, ठीक है, ये फ्रंट से भी और ये इसके आगे जनाब। तो अभी मैं आपको गाड़ी भी स्टार्ट करके दिखाता हूँ। आपको लीवर का मैंने बताया, ये कंसोल हमने इसको प्रॉपरली इसको बनाया है, सेट किया है। पुराना था इसका, लेकिन हमने इसको प्रॉपरली इसको फिर भी हम इसको अप टू डेट किया, सेट किया, ठीक है। ये इसका जी मीटर हो गया, गाड़ी आपके सामने हाफ सेल्फ स्टार्ट है, ठीक है। तो तेरह सौ सी सी जनाब पासों में हमने तकरीबन आप ये कह लें कि कोई चार से पाँच प्रोजेक्ट किए हैं। इसमें हमने लॉक, आप देख रहे होंगे गाड़ी के जो लॉक्स थे दरवाज़ों की, गाड़ी के दरवाजे जब मेरे पास आई थी गाड़ी बंद नहीं हो रहे थे, ठीक है। तो अब आराम से आप इसको बंद कर सकते हैं। और मीटर इसमें आर पी एम वाला इंस्टॉल्ड है एक्सलाई का, ये देखें जी, ये आपके सामने। और इसके अलावा हमने जनाब इसमें एंड्रॉयड पैनल इंस्टॉल किया है, बैक कैमरा इंस्टॉल्ड है इसमें, और स्पीकर्स इंस्टॉल किए हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें इंस्टॉल की हैं। डेंट पेंट हमने नहीं किया, आपको मैंने पहले बताया कि सिर्फ रूफ टॉप को मैंने ब्लैक किया है और इंजन बे जो है ना वो मैं इसका पेंट किया है। तो अगर आप इस तरह का इंटीरियर बनाना चाहते हैं तो इसमें आपको मैं प्राइसिंग बता देता हूँ। कुछ इस तरह के होते हैं कि आपको पचास हज़ार रुपये से लेके लाख रुपए तक की पोशिंग है। मैंने मज़दा में जो की है उसकी भी, उसका भी मैं आप लोगों को रिव्यू दूंगा कि वो कितने की थी और सारा, क्योंकि वो गाड़ी अभी पेंट हो रही है तो इंशाल्लाह उसका भी आप लोगों से हम शेयर करेंगे। तो अगर इस तरह का इस तरह की आपने पोशिंग बनानी है तो आप ये समझ लें कि पचास हज़ार रुपये से लेके ऊपर आप जितना बेहतर जा सकते हैं, क्वालिटीज़ भी हैं और क्वांटिटी के हिसाब से, क्योंकि ज़्यादातर लोग उसको डैशबोर्ड भी कर देते हैं और मज़ीद चीज़ें भी करते हैं, जैसे मैंने डैशबोर्ड भी किया है, तो और भी बहुत सारी चीज़ें इसमें हो सकती हैं। तो ये तो जी इंटीरियर का जो है सारा जो पोशिंग का है। इसके अलावा जो स्टीयरिंग व्हील है ये आपको मार्केट से मिल जाता है तकरीबन कुछ छः हज़ार रुपये का, विद जो बॉस्केट है पंद्रह सौ से दो हज़ार, तकरीबन आठ हज़ार रुपये का है। एंड्रॉयड पैनल स्पीकर वगैरह तकरीबन सोलह साढ़े सोलह हज़ार रुपये, कैमरा और ये अच्छा एंड्रॉयड पैनल जो फास्ट अप टू डेट है, ठीक है। तो ये इतने का सिस्टम हो जाता है। इसके अलावा हमने इसमें ये पेन जो इंटीरियर में कारपेट है वो भी कंप्लीट ब्लैक कलर में कारपेट इसका बिछा है। अभी इसमें ये वायरिंग हम ये वायरिंग्स आपको नज़र आ रही होंगी, इसको हम टक इन कर देंगे, ये बिल्कुल ऊपर छुप जाएंगी। अब इसमें ये होता है कि ये जनाब इसमें तीन कंप्यूटर्स इंस्टॉल होते हैं, एक इंजन का, एक गियर का और एक इसके अलावा जनाब है मीटर के लिए। मीटर का आपका स्पीड मीटर काम नहीं करेगा अगर आपने उसमें इसमें हम रश का गियर वो रश का जो एक बॉक्स होता है, कंप्यूटर बॉक्स, वो इंस्टॉल करते हैं। तो इसमें तीन कंप्यूटर हैं, इस वजह से बहुत ज़्यादा इसमें आप कह लें कि बहुत स्पेस इसने ली हुई है, लेकिन इसको हम अभी ऊपर करेंगे, ठीक है। आ, गाड़ी का रिव्यू क्योंकि अंधेरा होने वाला था तो उससे पहले पहले मैंने सोचा कि आप लोगों से गाड़ी के मतलब शेयर किया जाए। इसमें डीप डिश वो रिम जो है डाले में हमने फोर्टीन के सेवन जे जे में बहुत आउट क्लास इसका इसकी लुक दे रहे हैं, ठीक है। फिटमेंट प्यारी बैठ रही है, सस्पेंशन का काम इसका हुआ है सारा। अब इसमें बहुत सारे फ्लाज थे गाड़ी में, वो मैं आप लोगों से साथ साथ स्टोरी शेयर करूँगा, ठीक है। इंटी उसमें सस्पेंशन में बहुत सारे फ्लाज थे, वो हमने किए हैं सारे। सस्पेंशन में बैक फ्रंट बैक के शॉक्स चेंज हुए हैं, चिमटे चेंज हुए हैं, उसके बहुत सारे चेंज हुए हैं, स्टीयरिंग रॉड जो है वो कंप्लीट सेट हुआ है। इसके अलावा जो जो भी चीज़ें थी वो सारी हुई हैं, ठीक है, सस्पेंशन के लिहाज से। और अभी आपको मैं इंजन दिखाता हूँ, इंजन पे दिखाता हूँ, और गाड़ी की कोई वाइब्रेशन नहीं है, कुछ भी नहीं है, आपको दिखाते हैं, ठीक है। नाइन हंड्रेड पर आर पी एम सेट है बिल्कुल। और अभी मैं आपको दिखाता हूँ, किसी किस्म की कोई मिसिंग नहीं है गाड़ी में, ये देखें जी, ठीक है। अभी मैं आपको गाड़ी का इंजन भी दिखाता हूँ। तो जनाब गाड़ी स्टार्ट है इस वक्त, और ये जनाब इसका जी इंजन पे, और तेरह सौ सी सी पासों का इंजन इंस्टॉल है। एयर फिल्टर हमने इसमें इंस्टॉल किया हुआ है स्पोर्ट्स का, ठीक है। इसकी वजह यह है कि ये जो एयर फिल्टर है इसका अपना जो जेन्युइन होता है वो ऊपर इंस्टॉल नहीं हो सकता, बोनट के साथ टकराता है, ठीक है। तो वो हमने इंस्टॉल किया, रेडिएटर, इसमें फ्यूल पंप और ये सारी चीज़ें, एक्सेल्स जो हैं वो सारे हमने इसमें चेंज किए हैं। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आया होगा हमारा ये प्रोजेक्ट। इंजन की कॉस्टिंग मैंने नहीं बताई आपको, ये तकरीबन कंप्लीट सेटअप आपको पड़ता है विद इंस्टॉलेशन और सारा कुछ मिल मिला के तकरीबन कुछ ढाई तक पहुंच जाता है ये, ठीक है। इसमें मीटर भी आ गया, इसमें फिर आपको वायरिंग की सारी चीज़ें, ईच एंड एवरी सेंसर हो गया, वो सारे ऑन करने हो गए। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें होती हैं। के थ्री आपको स्टार्ट करने के लिए बहुत सारी चीज़ें और बहुत हिम्मत चाहिए होती है। सेंसर्स वर्किंग में, हर एक चीज़ वर्किंग में, ये सारी चीज़ें, ठीक है। फ्रंट से आपको लुक मैंने गाड़ी की दिखा दी है, बैक से आपको दिखाते हैं। छोटी मोटी इसमें हमने कुछ ये कार्बन फाइबर किया है, शीशे टेंट किए हैं इसके, ठीक है। छोटी मोटी चीज़ें ताकि गाड़ी साफ़ सुथरी लगे। हमने इसकी गाड़ी की डेंट पेंट नहीं की, लाइट्स इसकी अपनी ही है, हमने थोड़ा उसको मॉडिफाई किया है पेपर्स से, ठीक है। और एज़ यूजुअल khyber ऑटोमेटिक, ठीक है। तो ये चीज़ आपको कहीं नहीं मिलेगी। तो ये जी पीछे से लुक है गाड़ी की। इंजन की बात करते हैं, ये देखें वाटर थ्रोइंग इंजन है, और ये हमारे अपने इंजन आते हैं बाहर से, वो आपको हम इंस्टॉल करके देते हैं गारंटेड। ये देखें आपके सामने मैंने गाड़ी स्टार्ट की है और वो उसमें से साइलेंसर में से पानी आ रहा है हल्का हल्का, ठीक है। तो इंजन की कंडीशंस बेहतरीन होती हैं। तो ये जी पीछे से कुछ गाड़ी की जो लुक है वो कुछ इस तरह से है, ठीक है। और हमने इसको कंपाउंड पॉलिश किया था बाहर से।
ये जनाब इसकी लुक है, ठीक है। तो और ये कुछ फिटमेंट बन रही है इसकी, ये देखें ये सामने है, और फ्रंट के भी मैं आपको टायर सीधा करके दिखा देता हूँ। स्टीयरिंग व्हील आपको दिखाते हैं जी, ये पावर्ड है स्पीड सेंसर किट के साथ, ये आपके सामने बिल्कुल स्मूथ, ठीक है। तो ये हम गाड़ी बंद कर देते हैं। ये जी इसकी फ्रंट की फिटमेंट कुछ बन रही है, ठीक है। टायर्स गंदे हैं उसके लिए माजरत, लेकिन ये जनाब माशाल्लाह से बड़ी आउट क्लास एक लुक बन गई है गाड़ी की, ठीक है। तो ये कोई सीन है जी। सस्पेंशन का आपको मैंने बताया नहीं, सस्पेंशन पर तकरीबन आपके कोई थर्टी फाइव से लेकर फोर्टी तक अगर आप कंप्लीट चेंज करते हैं तो ये तकरीबन इतनी कॉस्ट आ जाती है। और अगर आप भी गाड़ी बनाना चाहते हैं तो आप हमसे राब्ता कर सकते हैं। इंजन की वाइब्रेशन की गारंटी है, एक्सल्स टूटेंगे नहीं, निकलेंगे नहीं, हम इंशाल्लाह उस चीज़ की भी गारंटी देते हैं। शिफ्टिंग का मसला नहीं आएगा, सारे सेंसर्स हम आपको ऑन करके देंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको कहीं भी नहीं मिलेंगी, ठीक है। और मैं हमेशा आप लोगों से कहता हूँ टैंकी का कोई इशू नहीं आएगा, मिसिंग नहीं करेगी गाड़ी। बहुत सारी इसमें चीज़ें हैं स्वैपिंग में जो कि आप को कहीं और आपको ये चीज़ें कोई नहीं बताएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को आज हमारा काम पसंद आ रहा होगा और इंशाल्लाह मज़ीद भी हमारे काम में बेहतरी आएगी। हमने पेंट बूथ का मैंने आपको बताया दो तीन दिन से उस पर काम चल रहा है इंशाल्लाह, और उससे हमारा पेंट की जो हमारी फिनिशिंग होगी वो और उसमें मज़ीद बेहतरी आ जाएगी इंशाल्लाह। और बाकी यह है कि गाड़ी की ड्राइव बहुत कमाल की है, बहुत मज़े की है। गाड़ी हमने डिलीवर करनी है, बस ये छोटी मोटी चीज़ें जो वायरिंग की हैं वो इंशाल्लाह कंप्लीट करके तो गाड़ी हमने डिलीवर कर देनी है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, अपनी दुआ में मुझे याद रखें। अल्लाह हाफिज़।